सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी यदि हर शुबन निन खुलते ही, किसी लक्ष को लेकर आप उशाहित नहीं हैं, तो आप जी नहीं रही हैं, सिर्फ जीवन काट रही हैं आखे भी खूलनी पड़ती हैं, जलानी के लिए, केवल सूरज के किरने से ही अंधेरा नहीं जाता जब दुनिया कहती है कि आप कुछ नहीं हो सकता, वहीं सही समय होता है, कुछ कर दिखाने का आज का पंचांग, एक मैं दो हचार बाइस दें, रवी वार, पैसाक मास के शुक्ल पक्च की, प्रतिपदा तिथी रात्री 3.25 मिलट तक रहेगी, इसके उपरांथ, जबी तिथी प्रारम होचा आएगी, भर्णी नामक नक्छत्र, रात्री 10.00 कर 11 मिलट तक रहेगी, कृती का नामक नक्छत्र प्रारम होचा आएगी, आज का रहुकाल अर्था दिन का सबसे असुप समय, साम पांच बच क 14 मिलट से 6 बच कर 50 मिलट तक रहेगा आज कभी जीत महुरत अर्था दिन के सबसे सुपसम में सुबह 11 बच कर 58 मिलट से 12 बच कर 69 मिलट तक रहेगा आज चंद्रमा मेश राशी पर सुबह 4 बच कर 55 मिलट तक रहेगी इसके उपरान व्रिशब राशी पर संचार और आशूर् तूला राशी आप तना और नुक्षान की भावनाओं से छुटकारा पास सकती हैं। अपने माता पिता और बच्चों की जवरतों को पूरा करीं। यादर के परिवार सबसे पहली आता है। और धन के मुद्दे इंतिजार कर सकती हैं। अपने विचारों और प्रेम को करीबी लोगों के सा शेयर करें इस समय आप महिने के सब से अच्छे दिनों का मचा ले रही हैं दोस्तों के साथ घुमे पार्टी और मचे करें आज समस्दार लोगों की बात सुनना जरूरी और आवश्यक ज्यान प्राप्त करेंगा सुन्दर्ता आपको प्रभावित कर शक्ती है या जान करके आपके पास सब कुछ है आत्मे विश्वास बढ़ता है और आप द्रड़ता से आगे बढ़ते हैं कोई उधार दिया हुआ या रुका हुआ पैसा आज वसूल हो शकता है घर में रिस्तेदारों की आवच जाही रह होगी जो और आपको प्राप्त हो रहे हैं ने उर्जा के साथ अपनाने की कोशिश करें जीवन में उश्वा बढ़ता हुआ नजर आएका परिवार के जिन लोगों से आपको दुख प्राप्त हुआ है ऐसे लोगों के लिए कटूता कम हो शक्ती है वैपार शेत्र में जिन रहेंगे आपको खुश रखने की कोशिश भी उनके द्वारा की जाएगी गर्दन में जक्डन मैसूस होगी प्राकाशन या विविशाय लाब दे सकता है जी किस्ता जगत से जुड़े लोगों को खास लाब मिल सकता है दूर की यात्रा हो शक्ती है परिवार के साथ धार म किस्तल की यात्रा भी उशक्ती है मनोबल का ग्राफ अच्छा रख सकता है घरेलू कामकाची महिलाओं के लिए काम का नया प्रस्ताओं मिल सकता है किसी की भी धन सम्मंधित गारेंटी ना दे जीवन साथी के साथ तानाओं से बचे अनावश्यक चिंताओं से भी बचे लं धन सम्मंधित कागच पर हस्ताक्षर करने से पहले उसे अच्छी तरह पढ़ ले गरिष्ट भोजन से बच्छी खांदानी कारोबार नुक्षान दे सकता है नीजी जीवन में कोई भी गलत कदम न उठाएं पूत्र से सम्मंधित खास बात हो शक्ती है बलर पेशर के मामलो में लापरवाही ना रखें शौधानियां घर के वरिष्ट सदश्यों के मान सम्मंद बनाये रखें साथ ही यह भी दिहार रखनाद जरूरी है कि घर की किसी समश्या को लेकर गुस्सा करने की पज़े आपस में मिलकर उसका निवारन करें क्योंकि गुस्से की वज़े से प शुक्षांती भंगुस सकती है इसका दिहान अवश्यर रखें जो किसी के साथ सम्मंद में हैं उनके नेजी जीवन में एक नया दौर आने वाला है आप यह तो साधी कर शकती हैं यह लीविन में रहने की यूर्श ना बना सकती हैं इन दोनों ही इस थीतियों में आपको का पड़ेगा क्योंकि घर को री मोडल करने के जोरत होगी जो अकेले हैं उन्हें कोई अंतरंग और मज़ेदार आत्मी आज मिल सकता हैं मन की सांती अभी आपकी प्रात्मिकता हैं किसी इस तरी का साथ आपके लिए इस थम की तरह हैं अभी आपका जीवन खुशाल हैं और इ से ऐसा ही बनाय रखने के लिए आप दोनों को प्रयास करने होंगे घर के बच्चों के लिए संकट का समय हो सकता हैं आप के लिए खुश खबरी हैं आप के अकेले रहने के दिन जा चुके हैं और आप प्यार के मधो छडों का मचल लेंगे आपका रोमैंटिक फ्रंट प्र करने के बारे में सोच सकती हैं सांती भरे इस दिन में आप नई आदत या शौक विक्षित करने पर भी विचार कर सकते हैं अपने अधिकारों के बारे में जाने और सोच समझ कर शब्दों का प्रयोग करें आप आप इस महिने के कुछ बहतरिन दिनों का अनुभव करेंगी दोस्तों से मिलना और समय बिताना आपकी प्रात्मिकता है अपने बुजूर्गों के ग्यान से कुछ सीके और जाने की आपको जीवन में वास्तों में क्या चाहिए आपका आत्म उश्वास आगे बढ़ने में मदद करेगा अपने काम पर दिहान दे क्योंकि ऐसा ना करने से आप और शर्ख हो सकती है चात्रों के लिए या किसी भी परिक्षा में उतरने के लिए एक अच्छा दिन है सफलता आपके साथ है पेश्वरों के लिए आपके कारेस्थल पर एक सकरात्मक दिन होगा लंबे मुद्दों का हल मिलेगा अगर आपको लगता है कि वेतन व्रिद्धी के लिए आज के दिन उप्यूकते है तो अपने उच्छ अधिकारियों से बात करने का दिन आज अच्छा है अकाउंट से सम्मंधित पेपर वर्क करते समय बहुत अधिक शोधानी रखने के आवशकता है आपके जरा से लापरवाही बहुत बड़े नुक्षान का कारण बन सकती है ओपिस में सहकर्मियों तथा अधिकारियों के साथ उचे तालमिल बना कर रखें बात करते हैं सेहत की खान पान के प्रतिला परवाही होने से गैसा पेट सम्मंधित किसी प्रकार के दिक्कत रहेगी इस मौसम में स्वास्त का ध्यार रखना भी जरूरी है आप अच उर्ज़ा और जिन्दा दिली से भरे हैं आपको खुद का बहतरीं तरीके से इलाज कराने के बारे में भी आज कोई काम की सूशना मिलेगी पिछले काफी समय सा आपके जिस बीमारी को पहचानना मुस्किल हो रहा था उसे असानी से पहचान कर उसका इलाज करवा पाएंगे तो पूरे सरीर की मसाज कराएं या अपने सरीर तता दिमाग को भी राहत देने के लिए इस पामे समय बिताएं सेहत का पूरा ख्याल रखें आज का उपाएं आज हब शोर्य देव को जलर्पित करें शुब रहीगा जीवन में हमेशा सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें आपका दिन शुब हूँ